तर्म टबना रहें चिकन दम बिर्यानीज के लिए लिया 1 कज़ी चिकन और नहीं पेड़ी क्यों == दोल हैँ मैं आड़क। चुर्ब्र fluffy वन के मैधा कि दम डीनी liit डीनग और तर्म डीन है दो स्पून गरम अध्रक लसुन का पेस्ट भी आड़ कर रहे हैं हम लोग ईस्टन चिकन मसाला भी आड़ कर रहे हैं इससे टेस्ट और स्वाद अच्छे से दिखेगा आप घर पे ट्राइ कर सकते हो सिंपल रेसिपी है इजी रेसिपी है और हमने लिया है चार बड़े बारी लिए तोमाटर को इसमें भी आड़ कर रहे हैं हम चिकन मसाले में और हमने लिया है अब ऑईल गरम हो चुका है हमारा अब हम चार बड़े-बारी कटे हुए प्यास को इसमें अड़ कर रहे हैं और अच्छे से फ्राइ होने देंगे क्रिस्पिनस आने चाहिए नेक्स्ट हम चार ग्रीन चिली को और आड कर रहे हैं और हमने दिये है और में प्राय किया हुआ ओनीन को इसमें आड कर रहे मसाले में नेक्स्ट लिया है हम भारे धारा धनिया और फुदिने को इसको अच्छे से पारी धोके कट करके आड़ कर रहे हैं एक घंटे तक अच्छे से रेस्ट होने दीजिए मसाले को अच्छे से मिक्स होगो जाएगा तब ही तो अच्छे से पकेगा अब ये आदा घंटे तक भिगोया हुआ चावल है इसको अच्छे से धोके भिगोया है हमने अब हम गैस में भगोने में पानी को इतना सा ले लिया है यह है तेज पत्ता दालशीनी चकला शाजी रहो हम और लिया है ब्लाक पेपर को अच्छे से कूप लेंगे इस तरह से एक एक करके एक एक इंग्रीडियन्स को हम पानी में आड़ करते जाएंगे स्मेल और स्वाद अच्छे से आजाएगा अब हम लिया है स्वादमसार नमक पेस्ट अपने हिसाब से भी ले सकते हैं आप बारी क्या मोटा अब हम लिये है चार इड़ाची को इस तरह से इतना सही हमने कूटा है और यह भी पानी में आड़ कर लेंगे अच्छे से धकन धग के पानी को पका लिए अब हम दोया हुआ चानी में अच्छे से बीना पानी के चाना हुआ चामल को लेंगे लेकर पकता हुआ कर लिए और इससे पखनी चाहिए ज्यादा स्मूर्थी नहीं होना चाहिए अर इसको भी चनी में च्छान लिया है हमने भिना पानी के और हम सद्धाए रहे हैं और एक जई cortar के data एक लहर बिना पानी वाला चावल को अड़कर रहे हैं और फिर से एक लहर हम चावल को आड़ कर रहे हैं और फ्राय किया हूआ अनियन को भी आड़कर रहे हैं और हरा धनिया पुदिने को भी आड़ कर रहे हैं स्वाद और टेस्ट अच्छे आएगा आप भी ट्राइ कर सकते हो हमारा सब्सक्राइब जरूर कीजिए चानल को और यह है लेमन कलर आप चाहे तो आपका टेस्ट कैसे है वैसे कलर भी ले सकते हो आप अच्छे से ढकन अच्छे से दम दीजिएगा घुमा घुमा के दम दीजिएगा हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए कामेट कीजिए शेयर कीजिए लाइक कीजिए सपोर्ट कीजिए कितना अच्छा लग रहा है ना हमारा बिर्यानी यानिके दम बिर्यानी हैद्राबाद स्टाइल म onion go taste a thank you